Hello friends, this is Sujata, welcome to Spirit Education. Friends, हम सिनोनिम antonyms के वर्ड्स कर रहे हैं vocab में और वर्ड्स सभी इंपॉर्टेंट हैं, मोस्ट रिपीटेड हैं। स्टार्ट करते हैं क्लास को। कंसेंट वर्ड है आज का कंसेंट। कंसेंट वर्ड इंपॉर्टेंट है। पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन होता है और कंसेंट का मीनिंग होता है to give permission. To give permission, permission देना। कंसेंट नाउन होता है और इसका मीनिंग होता है सहमति और अनुमति के लिए वर्ड आता है सहमति, अनुमति, to give permission. Okay, synonym देखते हैं एग्री, परमिट, एक्सीड, असेंट और कंकर। कंकर बोलेंगे हम इसको प्रोनाउंसिएशन में। एग्री कहते हैं सहमत होना, परमिट कहते हैं जब हम किसी को परमिट देते हैं अनुमति, एक्सीड अनुमति के लिए आता है, असेंट सहमत के लिए आता है और कंकर भी सहमत के लिए आता है, सहमति देना, अनुमति देना। ओके, वर्ड इंपॉर्टेंट है कंकर, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। कंकर, परमिट, एक्सीड, असेंट, ये सभी वर्ड इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। कंसेंट भी इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये सभी वर्ड मोस्ट रिपीटेड हैं। आप अपनी नोटबुक और पेन साथ लेकर बैठिए, इनको नोट डाउन जरूर करते रहिए फ्रेंड्स। एंटोनियम होते हैं, होता है इसका डिसएग्री, डिसेंट, डिफर और अपोज। डिसएग्री कहते हैं असहमति, डिसेंट असहमति के लिए आता है, डिफर जब हम डिफर कर देते हैं, किसी को मना कर देते हैं, अपोज विरोध करने के लिए आता है फ्रेंड्स। ओके, तो हमने इसके एंटोनिम देखिए डिसएग्री, डिसेंट, डिफर, अपोज, सभी वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इनको ध्यान जरूर दीजिएगा और मार्क भी करते रहिए जैसे जैसे मैं आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट वर्ड है कंसियस, और कंसियस का मीनिंग होता है सचेत होना, जागरूक होने के लिए वर्ड आता है कॉन्शियस। कॉन्शियस की स्पेलिंग जरूर याद रखनी है आपको। पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव होता है कॉन्शियस, और कॉन्शियस का मीनिंग होता है aware of one's own thoughts, अपने खुद के विचारों से अवेयर होना, जागरूक होना। ओके, उसे हम क्या बोलते हैं, कॉन्शियस बोलते हैं। जब जब हम अपने खुद के विचारों को <clears throat> से जागरूक होते हैं, अवेयर रहते हैं। ओके, तो सिनोनियम देखते हैं इसके, अवेयर होना, जागरूक होना, अपराइज्ड। अपराइज्ड कहते हैं फ्रेंड्स आगाह होने के लिए आता है, जब हम आगाह रहते हैं किन्हीं चीज़ों से, जागरूक रहते हैं, सचेत रहते हैं। ओके, सचेत के लिए वर्ड आता है अप्राइज्ड। नॉलेज, इन्फॉर्म, इन्फॉर्म कहते हैं जब हम किसी को आगाह करते हैं, इन्फॉर्म करते हैं। जब हम इन्फॉर्म करेंगे तो किसी को किसी चीज़ का पता चलेगा। ओके, वो अवेयर होंगे। सेंसिबल कहते हैं सचेत होने के लिए आता है, सेंस से बनता है सेंसिबल। ओके, तो सेंसिबल कहते हैं सचेत। हमने सिनोनिम देखे aware, apprised, knowledge, informed, sensible. Important है सभी वर्ड्स। अप्राइज्ड कई बार पूछा गया exam में, मार्क कर लीजिए अवेयर, अप्राइज्ड और सेंसिबल। ओके, और कॉन्शियस कई बार exam में आया हुआ वर्ड है।
antonym देखते हैं, अनअवेयर। अनअवेयर कहते हैं अनभिज्ञ को, जो अवेयर, अवेयर नहीं होते हैं। इग्नोरेंट कहते हैं अज्ञानी, जो अज्ञानी होते हैं। अनफीलिंग, जिनमें कोई भावना नहीं रखते, नहीं होती है, they have no feeling. Okay, और फेंट कहते हैं जब हम की चीज़ें हमारे माइंड से फेंट हो जाती हैं, मिट जाती हैं। ओके, तो वर्ड आपको समझ में आ गए होंगे, अनअवेयर, इग्नोरेंट, अनफीलिंग, फेंट। हम वर्ड इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, अनअवेयर, इग्नोरेंट और फेंट। ओके, तो एंटोनियम भी आपको समझ में आ गए। नेक्स्ट वर्ड है कंपैशन। कंपैशन वर्ड भी इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन होता है। आप देख सकते हैं आई ओ एन जिन वर्ड के लास्ट में आता है वो नाउन होते हैं। कंपैशन, कंपैशन कहते हैं करुणा, दया। ओके, इसका मीनिंग होता है करुणा, दया, सिंपैथी होना और काइंडनेस की भावना होना, उसके अंदर दयालुता होना, a strong feeling of sympathy की स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ सिंपैथी, सहानुभूति की एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग होना, तेज तीव्र भावना होना, स्ट्रॉन्ग फीलिंग। ओके, <clears throat> जिसके अंदर सिंपैथी की स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है उसको हम बोलते हैं कंपैशन बोलते हैं। करुणा, जो करुणामयी होते हैं वो दयालुता से भरे हुए होते हैं वो पर्सन। तो सिनोनिम देखते हैं kindness, sympathy, clemency. Clemency word भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, पिटी और कमिश्रेशन। कमिश्रेशन वर्ड कई बार एग्जाम में आया हुआ वर्ड है। काइंडनेस कहते हैं दयालुता, सिंपैथी सहानुभूति के लिए आता है, दया, सहानुभूति। क्लेमेंसी वर्ड आता है जब क्लेमेंसी कहते हैं हम दया को। ओके, क्लेमेंसी इंपॉर्टेंट वर्ड है, मार्क कर लीजिए वर्ड को। पिटी दया के लिए आता है और कमिश्रेशन आता है सहानुभूति, दया के लिए। ओके, तो सिंपैथी, क्लेमेंसी और कमिश्रेशन ये वर्ड इंपॉर्टेंट हैं, कई बार एग्जाम में आए हुए वर्ड हैं, मार्क कर लीजिए वर्ड को। एंटोनियम देखते हैं क्रूअल्टी, निर्दयता, जो जिसके अंदर निर्दयता भरी हुई होती है, बारबैरिटी बर्बरता, क्रूरता, उसके अंदर बहुत बर्बर, बर्बर से बनता है बारबैरिटी, तो इसके अंदर क्या बहुत ज़्यादा क्रूरता भरी हुई होती है, वो एकदम घातक होता है। और परसिक्यूशन, परसिक्यूशन कहते हैं अत्याचारी, अत्याचार करने वाला। ओके, अत्याचार के लिए आता है परसिक्यूशन। अपैथी, अपैथी आता है उदासीन के लिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार एग्जाम आया हुआ है। अपैथी, बारबैरिटी, परसिक्यूशन, इन पे मार्क कर लीजिए वर्ड को, इंपॉर्टेंट है। ओके, अपैथी होते दे हैव नो फीलिंग, कोई वो फीलिंग नहीं होती जिनके अंदर, वो क्या होते हैं उदासीन पर्सन होते हैं, उनको हम बोलते हैं अपैथी। तो आई होप आपको सभी वर्ड्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे और क्लियर भी हो गए होंगे उनके मीनिंग। इन वर्ड्स, वर्ड्स को सबको नोट डाउन करना अपनी नोटबुक में। ओके फ्रेंड्स, वर्ड्स सभी इंपॉर्टेंट हैं, मोस्ट रिपीटेड हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक जरूर कर देना, लाइक करना नहीं भूलना, और जिन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें friends. Okay friend, thanks for watching, take care, bye bye.